तो IPL 2022 में दिगजो की फॉष तो है काफी भारी लेकिन फ्यूचर को ध्यान में लगते हुए कौन होंगे मेगा ओक्षन में मोस्ट एक्सपेंसिव अंडर 19 के खिलाडी और आज इस वीडियो में हम बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिप कर बात करने वाले हैं और वो है कि अंडर 19 वर्ल्ड कप की टीम में से कौन से वो टॉप पाँच खिलाडी होंगे जो इस मेगा ओक्षन में सबसे एक्सपेंसिव होने वाले हैं जैसा कि आपने कल देखा यह होगा कि ग्रेट इंडियन टीम ने पाचवी बार अंडर 19 वर्ल्ड कप का फाइनल जीत कर इतिहाच रच दिया दे मोस्ट सक्सेस्वल अंडर 19 टीम आफ आल टाइम लेकिन अब उन सभी की निगाहें मेगा ओक्षन की तरफ है और ये मेगा ओक उनका future भी सेक्योर हो जाएगा तो इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि वो कौन से 5 खिलारी हैं जिनकी तरफ टीम में सबसे ज़्यदा attract होंगी कौन इन 5 खिलारीों में सबसे महगा होगा और कौन किस टीम में जाएगा तो वीडियो के आखिर तक जरूर बने रहीएग लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरी वीडियो ज्यादा तर लोग जो देखते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते So make sure you subscribe the channel, hit the bell notification और अब बिना देर किये इस मज़धार वीडियो को start करते हैं First Under-19 player जो इस Mega Auction में काफी high demand में रहने वाले हैं वो है Raj Bawa Under-19 World Cup के final में 5 विकेट चटकाने वाले पंजाब के Raj Bawa is one of the most versatile cricketer in this Under-19 Indian team Top 5 में वो कहीं भी बल्ले बाजी कर सकते हैं Top 6 में मुकाई पर भी बल्ले बाजी कर सकते हैं युगांडा के खलाफ जो 162 runs की इनिंग इनों ने खेली थी That was absolutely magnificent उसके साथ वो आपको वो चीज़ करके देते हैं जो Team India बहुत समय से ढूंड रही है मैं senior team की बात करता हूँ और वो है एक fast balling all-rounder धारदिक पांडिया के रूप में आपको एक all-rounder मिले लेकिन वो इस तरीके के all-rounder नहीं थे कि आप उनको top में भी batting करवा दो या आप उनको test cricket के लिए देखो और अब तो खेर वो इतने ज़्यादे all-round progression करते भी नहीं है बॉलिंग तो उनकी काफी समय से बन चल रही है because of his injuries तो अब इस समय राजबावा बहुत ही high demand में जाने वाले हैं इस mega auction में and I will not be surprise अगर 20 लाग से इस player की बोली शुरू होती है और जाते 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 वो 5 करोल के भी पार निकल जाती है क्योंकि आप एक ऐसा versatile player अपनी team में चाहते हैं जो ना सिर्फ batting में बड़े run बना सके क्या आप हार्दिक पांडिया से उम्मीद करते हैं कि वो किसी one day match में डेर सो बनाओगे क्या वो आप रविंतर जालेजा या दीपाख हुडा या किसी और player से शीवन दूबे से यह उम्मीद करते हो कि वो one day में डेर सो बनाएंगे I don't think so मैं तो नहीं करता लेकिन आपने उस player को ये करते हुए देखा है उसने 162 runs की inning खेली है और एक बार फिर से वो ऐसा करने के काबलियत रखता है वो balling भी करते हैं बैटिंग में करते हैं और प्रॉपर balling और बैटिंग करते हैं यानि कि एक तरीके से आप उनको इंडिया के Ben Stokes सी केटेगरी में रख सकते हो मलब in the future में उम्मीद करता हूँ कि वो इस तरीके से performance दे और इस mega auction में one of the most required player होंगे राजबावा second player जो इस mega auction में बहुत demand में होने वाला है from the under 19 squad वो है राजवर्धन हांगरेकर अब राजवर्धन हांगरेकर को क्या चीज़ खास बनाती है वही चीज़ जो राजबावा को खास बनाती है and that is complete all round package लेकिन राजबावा जहाँ पर आपको combine all round का option देते हैं as a batsman, as a bowler वही राजवर्धन हांगरेकर is more of a bowler जो लंबी हिटे मारता है और इस तरीके का player भी आपको चाहिए जो आपके 7 से 11 के बीच में batting करें मतलब obviously 7, 8, 9 तक आपकी batting रहे और उसके बाद आ करके वो तला लगा करके hitting करे और राजवर्धन हांगरेकर के अंदर वो attitude दिखता है, वो अच्छा करने की ललग दिखती है, वो एक persona दिखता है और मुझे लगता है कि इस mega auction में काफी demand में रहने वाले हैं राजवर्धन हांगरेकर and he could be one of the most expensive player from this under 19 team third player from the Indian under 19 team जो इस mega auction में काफी demand में रहने वाले हैं वो है left arm scene गेंदमाज रवी कुमार, अब left arm pace एक ऐसी चीज है आप मैंसे कई लग मुझे से पुछते हो कि भाई हमारे पस left arm seamer क्यों नहीं है अब इसका जवाब जब Indian selectors के पास नहीं है तो मैं आपको इसका जवाब क्या दू लेकिन अब रवी कुमार के रूप में हमें ये जवाब मिल सकता है रवी कुमार जो तरीके से लगातार openers के wicket चटकार है थोड़े अभी कच्चे हैं थोड़ा उनको पकने में वक्त लगेगा लेकिन जैसे जैसे वो cricket खेलते जाएंगे I hope वो एक complete baller बन करके आएंगे जो ना सिर्फ नई ball से बलकि death over में भी कमाल की wicket लेता है and I will not be surprised अगर इस mega auction में टीम्स उनकी पीछे भागती हैं considering he could be a future asset तो इस mega auction में तीसरे most important player most required player from the under 19 batch could be रवी कुमार fourth player जो इस mega auction में काफी demand में होगा from the under 19 Indian team वो है शेख राशीद अब शेख राशीद का नाम मैं क्यो ले रहा हूँ शेख राशीद का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ because of his temperament बहले ही बहुत ज्यादा strike rate उनका अभी इतना improve ना हुआ हो लेकिन शेख राशीद जिस तरीके से temperament show करते हैं उससे काफी players impressed होते हैं अगर आपके पास वो mental toughness है अगर आपके पास वो mental strength है तो आप किसी भी situation में survive कर सकते हो number 3 पर वो batting करते हैं और खास करके KKR या सद्राइजर हैदराबाद जैसी team है जो काफी prefer करती है young talent को वो शेख राशीद के पीछे जा सकती है और मुझे लगता है कि इस mega auction में बहुत ज्यादा demand में होंगे considering कि इतने ज्यादा batsmen आपके पास youngsters में from India available नहीं है जिनके पास इस तरीके का temperament है 5th player from the Indian under 19 team जो इस mega auction में काफी demand में होने वाले हैं वो है under 19 team के कप्तान यजजदूल अब यजजदूल का नाम यहाँ पर इसलिए है क्योंकि मेरे हिसाब से middle order में अगर कोई बल्ले बास batting कर सकता है with the good strike rate जो अगर जल्दी विक्टे गिर जाए तो आके team को संभाले और अच्छी रफ्तार से भी run मनाए उसकी तरफ आपको ज़रूर निगा रखनी चाहिए corona हो गया था जना आपको beach world cup में अगर उसके बाद कमाल की वापसी उन्होंने की और आस्ट्रेलिया के खिलाफ सेमी फाइनल में हमारी early rickets गिर गई थी लेकिन उसके बाद number 4 पर batting करते हुए याश्दोल ने जिस तरीके की century मारी जो 110 रन उन्होंने खड़काए that was absolutely magnificent और याश्दोल अगर number 4 पर batting करके इस तरीके से innings को आगे ले जाने की काबिलियत रखते हैं तो जैसे जैसे उनकी age होगी जैसे जैसे उनको experience आएगा वैसे वैसे वो और बहतरीन होते चले जाएंगे और आप इस वक्त Indian senior team में देख रहे हो कि हमारे पास middle order में उस तरीके के खिलाडी नहीं है जितने भी player हैं वो सब top team में batting करते हैं फिर हम उनको नीचे खिलाते हैं वहाँ उनसे रन्नी बनते हैं तो हमें यश्दोल को मेरा मानना है कि middle order में try करना चाहिए और IPL की जो teams अपना middle order में यंग्स्टर्स को try करने को देख रही हैं वो यश्दोल के पीछे जरूर जाने वाली है और मुझे लगता है he could be one of the most popular player from this under 19 team जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शिरुवाब आपने बताया था कि ये IPL का आखरी option हो सकता है SMA team में ना सिर्फ present या फिर near future को बलकि distant future को भी ध्यान में लगते हुए अपने team बनाएंगी और ये 5 खिलाली जरूर उनके radar पे होंगे लिकिन अब सवाल ये है कि ये 5 खिलाली किस team पे जाएंगे तो मेरी prediction यहाँ पर सिंपल सिंपल से ये है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो मेरे हिसाब से जो team राज बावा पर सबसे ज्यादा बोली लगाएगी वो है पंजाब किंग्स रॉयल चिलेंजर्स बैंगलॉर और डेली कैपिटल्स और इन तीनों में से ही कोई ने खरीद सकता है वही राजवर्धन हांगरेकर को कोलकता नाइट राइडर्स डेली कैपिटल्स और रॉयल चिलेंजर्स बैंगलॉर में से कोई ये खरीद सकता है रवी कुमार की बात करें तो Sunrisers हैदराबाद, पंजाद किंग्स और कोलकता नाइट राइडर्स उनकी तरफ जा सकती है वहीं शेख राशीद की बात करें तो Sunrisers हैदराबाद, कोलकता नाइट राइडर्स और लखनो सूपर जाएंट्स शेख राशीद पर बुरी लगा सकती है, उसके बाद यजधुल की बात करें तो एहमदाबाद की नई टीम, कोलकता नाइट राइडर्स और Sunrisers हैदराबाद, यजधुल को अपनी टीम मिल ले सकती है वही सबसे expensive players की बात करें, तो मेरा मानना ही कि राज बावा इन पाचो प्लियर में सबसे expensive players साबित हो सकते हैं रिज़न आप समयजेगे होगे, because of his all-round abilities, वो बैटिंग भी कर सकते हैं, बॉलिंग भी कर सकते हैं, और दोनों ही जगा से गेम पलट सकते हैं आप सोच रहोगे कि इस लिस्ट में Mumbai Indians का नाम क्यों नहीं है, तो Mumbai Indians का नाम इसमें इसलिए नहीं क्योंकि वो under 19 players की तरफ इतनी ज्यादा बोली नहीं लगाते हैं उनका अपना एक स्काउटिंग सिस्टम है, जो उनको रिकमेंडेशन डोमेस्टिक खिलाडियों से मिलती है, वो सिर्फ उनी खिलाडियों को पिक करते हैं, ज्यादा वो यूआ टैलेंड या जोशीले टैलेंड के पीचे नहीं भागते, एक बैलेंस और मिचियोर टीम बना वो चेतन साकारिया, कार्तिक त्यागी, महीपाल, लोमरोर, इन खिलाडियों के पास भी जाना चाहते हैं, इन खिलाडियों की तरफ भी वो दोबारा बोली लगाएंगे, तो राजिस्थान, रॉयल्स और मुंबई इंडियन्स का नाम, इसलिए मैंने इस लिस्ट में नहीं अगर आप सब्सक्राइब करोगे, I will be more motivated, more happy और आपके लिए इसी तरीके के बड़िया बड़िया content बनाता रोगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन की घंतिक खटाखिट से बचा दिए, और इसी तरीके की मज़दार वीडियों के लिए बने रहिए, स स्पोर्ट इंकाम जलके साथ